में या ओलंपिक में या एशियाई खेलों में शानदार प्रदर्शन करता है तो खूब तालियां बजती हैं, खूब मान सम्मान मिलता है, लेकिन पर्दे के पीछे के हीरो को अक्सर भुला दिया जाता है। हम बात कर रहे हैं nitu ghanghas की। nitu ghanghas के पिताश्री आज हमारे साथ मौजूद हैं, जो इनकी कामयाबी के बहुत बड़े हीरो हैं। जय भगवान जी, स्वागत है आपका।
धन्यवाद जी।
आ, मैं आपसे सबसे पहले यही जानना चाहूँगा कि आपके मन में कैसे आया, क्या आया कि आप अपनी लड़की को वर्ल्ड चैंपियन आपने बनाने की सोची, कॉमनवेल्थ गेम्स का चैंपियन बनाने की सोची, आ, इसके पीछे क्या वजह थी, जबकि आप खुद भी कोई बड़े स्तर पर खे, नहीं खेले हैं स्पोर्ट्स?
विजेंद्र सिंह का मेडल आया था जी 2008 में ओलंपिक में, तभी से नीतू का रुझान बॉक्सिंग में हुआ था। तो 2012 में नीतू ने बॉक्सिंग स्टार्ट की थी। बचपन में नीतू ज़्यादा शरारती थी, इसलिए कोई ना कोई सोचा कि वो गेम में डाल देते हैं, तो इसीलिए नीतू को बॉक्सिंग गेम में डाला था कि बॉक्सिंग की सुविधा भी भिवानी में ज़्यादा थी। और विजेंद्र सिंह के कोच हैं जगदीश सिंह कोच, उनके पास मैं नीतू को लेके गया था जी।
लेकिन आपका घर तो जो वहाँ की भिवानी एकेडमी है, बॉक्सिंग एकेडमी, वहाँ से बहुत दूर है, तकरीबन 20 किलोमीटर दूर है, तो कैसे मैनेज करते थे आप जगदीश जी के पास नीतू को जो कोचिंग आपने दी, कैसे, किस तरह से मैनेज करते थे आप?
मैं सुबह जल्दी 4 बजे के लगभग उठ जाते थे हम, तो सुबह जाते थे, 3-4 घंटे सुबह प्रैक्टिस करवा के लाता था मैं, और 3-4 घंटे शाम को प्रैक्टिस करवा के लाता था भिवानी जगदीश कोच साहब के पास। तो ऐसे ही चलता रहा, ये 10-11 साल हो गए।
जब नीतू प्रैक्टिस करती थी तो उस वक्त आप क्या करते थे? क्योंकि ढाई तीन घंटे वो और ढाई तीन घंटे शाम को, छः सात घंटे जो आपका टाइम आपका किस तरह से बीतता था?
बस मेरा टाइम जगदीश कोच साहब की जो एकेडमी उसके सामने ही बैठा रहता था मैं, चाहे धूप हो, गर्मी हो, सर्दी हो, कुछ भी हो, मैं वहीं बैठा रहता था। तो नीतू का इंतज़ार करता था, वैसे देखता भी रहता था नीतू क्या कर रही है क्या नहीं कर रही, तो नीतू पे ही नज़र होती थी मेरी।
आप हरियाणा सचिवालय में काम करते थे और सुना कि आपने वहाँ से छुट्टी ले ली थी और छुट्टी लेने के बाद भी आप, आपको फिर वहाँ बहाल नहीं किया गया, तो ये वो कितना बुरा दौर था आपके लिए?
नीतू के 2-3 साल तक कोई मेडल नहीं आ रहे थे स्टेट में भी। तो फिर नीतू बोली, एक दिन मैं चंडीगढ़ से आया था, नीतू बोली पापा मैं बॉक्सिंग छोड़ दूँ? वहाँ नहीं, बॉक्सिंग क्यों छोड़ दूँ? कि बोला मेरे कुछ मेडल तो आ नहीं रहे। फिर मैंने सोचा कि आपको बॉक्सिंग नहीं छोड़नी, मैं अपनी नौकरी से छुट्टी ली, लगभग 3-4 साल विदाउट पे छुट्टी ली। तो मैं तब नीतू पर पूरा फोकस रखा और नीतू को ले जाता था सुबह शाम।
3-4 साल आपने विदाउट पे आप रहे, तो घर का खर्चा कैसे चलता था? क्योंकि घर में कोई और कमाने वाला कोई था क्या?
घर का खर्चा बस ऐसे ही था, मैंने लगभग 6 लाख के करीब लोन लिया था बैंक से, तो ऐसे ही लोन वगैरह लेके या उधार सुधार लेके ऐसे ही चलता था घर का खर्चा।
मतलब बेटी को वर्ल्ड चैंपियन बनाने के लिए, बॉक्सिंग की तालीम देने के लिए आपने 6 लाख का लोन लिया।
हाँ जी, मैंने 6 लाख का लोन लिया कि मेरे सपने थे कि एक दिन बेटी वर्ल्ड चैंपियन बने, तो फिर बेटी ने कर दिखाया एक दिन, वो आज वर्ल्ड चैंपियन है मेरी बेटी।
लेकिन जब उसको इंजरी हुई थी और वो जो समय बीता था और वो रोती थी रात रात भर, आपने जैसा इंडिया न्यूज़ स्पोर्ट्स में नीतू ने इस बारे में खुलासा किया था सबसे पहले, उस बारे में वो समय कैसा था आपका?
नीतू के जी पैर में इंजरी थी तो नीतू रात को पेन किलर लेकिन प्रैक्टिस करती थी सुबह, तो रात को रोती थी, पापा मेरे को बहुत ज़्यादा तकलीफ है। मैं कहता था बेटा घर पे आ जा, तो उन्होंने बोली नहीं पापा मेरे को कुछ करना है। तो वो दर्द में भी प्रैक्टिस करती थी। तो इतनी शक्तिशाली लड़की है जो बहुत ही मेहनती लड़की है।
हमने सुना है घर के गहने भी बिक गए, छः लाख का जो आपने लोन लिया था वो भी खत्म हो गया, कितने समय तक चलेगा वो? और उसके बाद अपने मित्रों से भी आपने लोन लेना शुरू कर दिया। कभी ऐसा भी लगा कि मित्र भी आपसे कन्नी काट रहे हैं या आपको मुश्किलें हो रही हैं घर का खर्च चलाने के लिए?
हाँ जी बिल्कुल सही बात है। एक टाइम ऐसा आ गया था कि कुछ भी नहीं था। एक दिन मैंने इसकी नीतू की मम्मी के गहने भी बेच दिए थे। मेरे को जुनून था कि बेटी को एक दिन इंडिया का नाम रोशन करना और वर्ल्ड चैंपियन बनाना है, यही जुनून था। इसलिए वो कह रहे थे कि गहने भी बेच दिए, तो वहाँ बेचने पड़ेंगे, तो इसलिए मैंने वो गहने भी बेच दिए थे।
चलिए गहने भी बिक गए, लोन भी बढ़ता चला गया। उसके बाद जब लड़की का परफॉर्मेंस, नीतू का परफॉर्मेंस हरियाणा स्टेट लेवल पर, ओलंपिक तो बहुत बड़ी बात है, राज्य चैंपियनशिप में भी जब मेडल नहीं आया तो उस वक्त दिल तो आपका बहुत दुखा होगा।
बस दिल तो दुखता था, फिर मैं नीतू को नहीं बताता था, तो माँ सब कुछ हो जाएगा। मैं कभी पैसे की बात नीतू से नहीं करता था, मैं अपने आप ही एडजस्ट करता था पैसे वगैरह का। तो फिर नीतू ने 2017 में अपने गुवाहाटी में यूथ वर्ल्ड चैंपियनशिप में गोल्ड मेडल जीता, फिर 2018 में गोल्ड मेडल जीता। तब सरकार से लगभग 30-35 लाख रुपए की सहायता मिली थी, तब सारा लोन चुका दिया था।
तीस पैंतीस लाख रुपए का आपको जो इनामी राशि थी उससे आपका खर्चा चला। लेकिन इस दौरान जो आपका बेटा, छोटा बेटा जो शूटिंग करता है, निशानेबाजी, और आपकी जो दूसरी बेटी है वो भी अब पढ़ाई कर रही है, उच्च शिक्षा प्राप्त कर रही है, उनके लिए आ, क्या उनका वक्त कैसे गुजरा, उनका उनका खर्चा कहाँ से निकल पाता था? क्या वो भी सब उधार और इन सब चीज़ों से?
बस उस टाइम तो सारा ही उधार पे चलता था, ऐसे ही कहीं साथियों से ले लिया, कहीं बैंक से लोन ले लिया, बस कभी छोटी मोटी जमीन थी वो बेच दी, बस ऐसे ही चलता था।
नीतू ने हमें बताया कि इंडिया न्यूज़ स्पोर्ट्स को बताया था एक एक्सक्लूसिव अपने interview में कि शुरू में वो बस में जाती थी, कई बार बस उसकी मिस हो जाती थी, पूरे घर में सौ रुपये भी नहीं होते थे घर का खर्च चलाने के लिए। और उसके बाद आपने बाइक खरीदी, बाइक आपने खरीदी और वो भी लोन पे ली होगी?
हम बाइक भी खरीदी, पहले मेरे पास गाड़ी थी तो वो खर्चा नहीं चला था, फिर वो गाड़ी भी बेचनी पड़ गई थी, गाड़ी भी बेच दी थी। तो ऐसे ही लोन से ही चलता था सारा काम, लोन वगैरह लेके न कुछ ऐसे ही चलता था।
फिर उसके बाद जो है कॉमनवेल्थ गेम्स आए, दो बार इन्होंने गोल्ड मेडल जीता, जहां गई वहां स्वर्ण पदक जीता, स्टेंजा कप में स्वर्ण पदक जीता, ओलंपिक में अभी जाना है लेकिन वर्ल्ड चैंपियनशिप में उससे पहले इन्होंने अपनी मौजूदगी का एहसास कराया, स्वर्ण पदक हासिल किया, कॉमनवेल्थ गेम्स में स्वर्ण पदक हासिल किया। अब आपको लगता है कि आपका सपना पूरा होता हुआ नजर आ रहा है या अभी आपको लगता है कि अभी ओलंपिक अभी दूर है?
हाँ जी, ये मेरे को लग रहा है कि अब लगभग नीतू ने सपना पूरा कर दिया है। अब तो ओलंपिक में गोल्ड की इच्छा है वो, और नीतू जल्दी ही पूरा करेगी। अगर मौका मिला तो देश को गोल्ड मेडल देगी नीतू।
लेकिन गोल्ड कैसे, गोल्ड मेडल कैसे जीतेगी, क्योंकि उनका जो वेट है वो तो ओलंपिक में है ही नहीं। तो वहाँ nikhat zareen है जो कि दो बार की वर्ल्ड चैंपियन है। आ, क्या अपना वजन बढ़ाकर nikhat zareen को चुनौती देंगी, उनको हराएंगी, या कुछ और है आपकी प्लानिंग?
nikhat zareen भी बहुत अच्छी बॉक्सर है, तो अगर नीतू को ट्रायल का मौका दिखा दिया तो मेरे को लग रहा है कि नीतू निखत को मार हरा देगी, मेरे को लग रहा है, पक्का विश्वास है।
तो ये आपका कॉन्फिडेंस बोल रहा है कि क्योंकि नीतू ने आपको कभी निराश नहीं किया, हमेशा स्वर्ण पदक नीतू ने हासिल किए जहां भी उन्हें मौका मिला। लेकिन अब सवाल यहाँ ये भी उठता है कि पहले जब इन्होंने हिस्सा लिया था, आ, जो आपने बताया ओलंपिक, यूथ ओलंपिक में, वहाँ ये लाइट फ्लाईवेट में उतरती थी। अब इन्होंने वजन कम किया है। अगर वापस उसी वजन में जाती हैं, क्योंकि अब तो हाई परफॉर्मेंस जो डायरेक्टर हैं उनका कहना है कि एशियाई खेलों में उन्होंने तो घोषणा कर दी है कि nikhat zareen जाएंगी, तो एशियाई खेलों का पदक भी वे कैसे हासिल कर पाएंगी? ओलंपिक तो दूर की बात है।
बस जो फेडरेशन का जो फैसला होगा वो तो मान्य होगा। अगर जो फेडरेशन चाहेगी जिसको भेजेगी वो तो मानना ही पड़ेगा, क्योंकि उन्होंने देखना है किस कौन बढ़िया है कौन है वो। अगर ट्रायल का मौका मिला तो ज़रूर आजमाएंगे किस्मत, और ट्रायल में मेरे को लग रहा है कि नीतू बहुत अच्छा खेलेगी और निखत को हरा सकती है नीतू।
तो क्या आपको लगता है कि अभी ये 2024 के बाद 2028 का ओलंपिक भी आएगा और तब तक ये अपने वजन को बढ़ाकर चौवन किलोग्राम में भी आ सकती हैं, आ, जो ओलंपिक वेट है, निखत अपने वजन में हो, ये अपने वजन में हो? क्योंकि मुझे याद है स्वीटी बूरा, आपको याद होगा, वो नेशनल गेम्स में पराजित हो गई थी आ, लवलीना से, और यहाँ उन्होंने वजन बदला, किस्मत बदली। तो आपको लगता है कि वजन बदलने के साथ इनकी भी किस्मत बदलेगी और ये भी ओलंपिक का रास्ता इनके लिए खुलेगा?
हाँ, आगे तो अगर मौका मिलेगा तो वजन भी बढ़ाना पड़ेगा, तो ओलंपिक के लिए वजन भी बढ़ा लेगी नहीं तो कोई दिक्कत नहीं है।
आ, अब आ, कई मान सम्मान आपको हरियाणा सरकार के भी मिले, सेंट्रल गवर्नमेंट के भी मिले। अब आप अपने श्रीमती जी के गहने आपने अब तक छुड़वा लिए हैं, उनको दोबारा से बनवा दिए हैं या अभी बनवाने का कुछ प्लान कर रहे हैं या भूल गए हैं उसको?
अभी ज-, अभी जल्दी से जल्दी नीतू की मम्मी के गहने बनवाएंगे और जितने कहेगी उससे भी ज़्यादा बनवाएंगे, उसको खुश करेंगे। अब
आपके दोनों बच्चे क्या कर रहे हैं? और
एक बेटी है तमन्ना, छोटी बेटी है, वो एमबीबीएस कर रही है शिमला से, और छोटा बेटा है अक्षित कुमार, वो अपना शूटिंग कर रहा है टेन मीटर एयर पिस्टल।
क्या सपना है उनके लिए आपका?
उनके लिए भी यही सपना है कि नीतू की तरह वो भी अपने देश का नाम रोशन करें।
शूटिंग में। चलिए, हमारी शुभकामनाएं हैं और इंडिया न्यूज़ स्पोर्ट्स की, इंडिया की आप वो भी इस तरह से तरक्की करें, अपना देश का परचम लहराएं, ऐसा परचम लहराएं जो nitu ghanghas ने वर्ल्ड चैंपियनशिप में लहराया है और उसके बाद वजन बढ़ाकर ये वर्ल्ड ओलंपिक के लिए अगर इन्हें अवसर मिला तो ओलंपिक में भी अपनी चुनौती रखें और वहां भी पदक जीतकर लौटें। कैमरामैन आकाश के साथ मनोज जोशी, इंडिया न्यूज़।